अगर आपका पीएफ का form reject हो गया है, आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। छोटा सा परिचय, मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूँ। जो यहाँ आपको बताने जा रहा हूँ, ये जनरली मैं फीस लेके करता हूँ, आप लोगों को गाइडेंस फ्री में देना चाहता हूँ, इसलिए वीडियो बना के दे रहा हूँ। आप समझिएगा, मेरे पास एक एसएमएस आ गया। अब इस एसएमएस में लिखा है कि जी हमारा क्लेम reject हो गया है, मैं क्या करूं ये बताइए। तो आप समझिएगा कि जब भी आपका form reject किया जाता है तो पीएफ ऑफिस वाले आपके दुश्मन नहीं हैं। पीएफ ऑफिस के सिस्टम पे कई तरह के फॉर्म आ सकते हैं। पहला फॉर्म आपका हो सकता है 31, दूसरा हो सकता है 19 ऐसी, तीसरा हो सकता है फॉर्म नंबर 13 जो ट्रांसफ़र का होता है। ये तीनों ही कैटेगरी के फॉर्म्स में पीएफ ऑफिस जनरली तभी reject करती है जब उसके सिस्टम पे कोई एरर नज़र आता है। जब कोई एरर नज़र आता है तो वो उस एरर को आपको बता देती है। कैसे बता देती है? कमेंट के अंदर बता देती है। आपको ये जानना होगा कि आपका जो reject किया गया है उसका रीज़न क्या है, और रीज़न आपको कहाँ से मिलेगा। रीज़न आपको जो एसएमएस आया है उससे नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको मेंबर होम की Website पे आप देख सकते हैं, लेकिन इससे भी बेहतर तरीके से दिखाया जाता है PF Passbook की Website पे। PF Passbook की Website खास तौर पे क्लेम का स्टेटस देखने के लिए ही बनाई गई है, PF passbook and claim status. तो इस क्लेम स्टेटस की जगह पे आपको जाके देखना पड़ेगा। फिलहाल जब आप क्लेम स्टेटस में देखेंगे और रिजेक्टेड क्लेम पे आ जाएंगे तब आपको वहां नज़र आएगा। मैं आपको यहां पे दिखाने जा रहा हूं कि किस तरह से मेंबर ने मेरे को स्क्रीनशॉट भेजा है। आपको भी कुछ इसी तरह का स्क्रीनशॉट या इसी तरह का एसएमएस देखना है और उस एसएमएस में जो लिखा है वो बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। जब reject किया गया तो आप देख लीजिए इस केस में क्या हुआ है। यहाँ पे फॉर्म नंबर 19 reject हुआ है, 17 जुलाई 2024 को reject हुआ है। एक चीज़ समझ लीजिए, यहाँ पे उनके पास दो जगह होती है भरने की। जैसे खाली स्थान है, खाली स्थान दो जगह होती है, तो पहले वाले खाली स्थान को जो वो भरते हैं वो सही रीज़न भरते हैं और दूसरे वाले खाली स्थान में कुछ भी भर सकते हैं। आइडियली उनको सही रीज़न भरना हो चाहिए, लेकिन दूसरे वाले ऑप्शन को मत देखिएगा, पहले ऑप्शन को देखिए कि पहले ऑप्शन में मेरा क्या लिख के reject किया है। जैसे यहाँ पे लिखा है not eligible for withdrawal benefit as waiting period of two month from date of exit is not completed, ऐसा लिखा है। मतलब इनके केस में अभी जो हम जिस एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं इस केस में लिखा है कि भाई साहब आपका अभी दो महीने पूरा नहीं हुआ है, इसलिए अभी हम आपको 19 मतलब पूरा फुल एंड फाइनल का पैसा नहीं दे सकते हैं। तो क्या करना होगा जी, सिंपल सा है, दो महीने पूरे नहीं हुए हैं, आप अपनी एग्जिट डेट देख लीजिए और एग्जिट डेट के दो महीने के बाद आप अप्लाई कीजिए। 4 मई 2000 मान लेते हैं एग्जांपल, 4 मई 2024 को आपका जो है एग्जिट डली है, तो आप 14 जुलाई 2024 के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं 19 टेन सी, तब आपको मिल जाएगा। आपके केस में जो भी रीज़न आ रहा है वो आप भरिए। 99% जो आपके रीज़न होता है वो पहले वाला जो रीज़न है वही आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, उसी को आपको ठीक करना है। उसी को ठीक करने के लिए जो भी आपसे कहा जा रहा है, जैसा भी अब भाई 50 तरह के रिजेक्शन हो सकते हैं। अब अलग-अलग रिजेक्शंस के लिए मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उनमें जाके देख सकते हैं कि भाई मेरे जो रिजेक्शन है वो इनमें से कौन से रीज़न से लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो आप मेरी ये रिजेक्ट वाले सीरीज़ को देखकर समझ सकते हैं। ये वाले देखो, मैंने यहाँ पे 59 वीडियो बनाई है। 59 वीडियोस में से आप देख लीजिए आपके कौन सा रीज़न है रिजेक्ट का, उस रीज़न को ठीक कीजिए और उसके बाद आप कर दीजिए। अगर ये मान लो कि इन्होंने मुझे फीस दी होती तो मैं इनको यही बताता कि भाई साहब 2 महीने नहीं हुए हैं, 2 महीने हो जाने दो, उसके बाद आप अप्लाई करना, आपको पैसा मिल जाएगा। इसी तरह के बहुत सारे लोग कंसल्ट करते हैं, अलग-अलग तरह के रिजेक्शंस में कंसल्ट करते हैं। तो क्योंकि मुझे अगर पर्सनली टाइम देना है, मुझे अगर पर्सनली बताना है, तो उसमें मेरा टाइम और नॉलेज इस्तेमाल हो रही है, तो मैं आपसे एक फ़ीस चार्ज करता हूँ। बाकी फ्री ऑफ कॉस्ट भी जितने मैं आपको यहाँ वीडियोज़ बना के दे रहा हूँ उतने मेरा चैनल एक तरफ रख लीजिए, जितने पीएफ के बारे में जानकारी है, और पूरे यूट्यूब में जितने चैनल है सबको एक तरफ रख लीजिए, तो भी आपको मेरे चैनल पे ज़्यादा एक्यूरेट और बहुत वाइड रेंज की जानकारियाँ मिलेंगी। मिलेंगे अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।